और आईए अब हम आपको पश्चे में उत्रप्रदेश में जाट वूट बैंक का एक्स फैक्टर बताते हैं उससे पहले हम यह भी बताते हैं कि पियम मोदी ने आज एक तीर से कई सारे निशाने साथ है पियम मोदी ने अपने भाष्ण के जरीए किसे क्या संदेश्ट दिया है समझे एक तीर कितने निशाने मोदी का मिशन उत्तर प्रदेश कि आज नरेंद्र मोदी के भाष्ण में मिशन उत्तर प्रदेश की पूरी छाप दिखी मोदी ने कुछ नामों के सारे अपनी नीती और नियत की व्याख्या की तो वहीं बिना नाम लिए अपने विरोधियों पर निशाना साथा आज हम आपको मोदी के भाष्ण का एक्स फेक्टर बताते हैं सबसे पहले बात उन नामों की जो मोदी की जुबान पर कई बार आए राजा महंदर प्रताब सिंग, कल्यांड सिंग, चौदरी चरण सिंग, योगियाति तिनाग नरेंद्र मोदी ने राजा महंदर प्रताब सिंग का नाम लिया उसके पीछे 2019 चुनाव में पश्चिमी यूपी में किया गया आयलान था यानि चुनावी वादा पूरा किया वहीं कल्यान सिंग उत्तर प्रदेश में पिछडी जाती का बड़े चेहरा थे और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बीजे पी की जीव का बड़ा फैक्टर आज मुदी ने कल्यान सिंग को याद करके पिछडी जाती को संदेश दिया है आज कल्यान सिंग जी हमारे साथ होते तो राजा महेंद्र प्रतापसी, राज्य विश्व भी द्यालाए और डिफेंस सेक्टर में बन रही अलीगड की नई पहचान को देखकर बहार खुस हुए होते और उनकी आत्मा जहां भी होगी हमें आशिरवाद देती होगी पश्मी उप्तर प्रदेश की धर्ती पर जन्नायक चौधरी चरण सिंग का नाम प्रधान मंत्री मोदी ने लिया नाम के तीछे वज़ा क्या आप मोदी से सुनिये जो रास्ता चौधरी साहम ने दिखाया उनसे देश के खेती मदूरों और छोटे किसानों को कितना लाब हुआ ये हम सभी जानते हैं मोदी ने एक बार नहीं कई बार योगी आदितनात का नाम लिया मैसेज बीजेपी के कैडर और उत्तर प्रदेश की जन्ता को दिया कि सब कुछ ठीक है चेहरा योगी ही होंगे आज उत्तर प्रदेश डबल इंजिन सरकार के डबल लाब का बहुत बड़ा उदार है योगी जी और उनकी पुरी टीम ने सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास के मंत्र पर चलते हुए उत्तर प्रदेश को नई भुमिका के लिए तयार किया है ये वो नाम है जो प्रदान मंत्री की मोदी की जुबान पर नहीं आए लेकिन निशाने पर रहे अखलेश यादव, राकेश टिकैद, मुकतार अंसारी, अतिक एहमत मोदी ने बिना नाम लिए अखलेश यादव पर सियासी प्रहार किया वो दिन मैं भूल नहीं सकता हूँ जब 2017 से पहले गरीबों की हर योजना में यहां रोडे अटकाए जाते थे एक एक योजना लागू करने के लिए दर्जनों बार केंद्र की तरफ से से चिठी लिखी जाती थी लेकिन यहां उस गती से काम नहीं होता था प्रधान मंत्री की टिपणी पर अखलेश यादव ने पलटवार किया प्रधान मंती जी को होम डेपार्टमेंट का और अगर हो मैं के डेटा नहीं मंगा सकते तो कम कम से कम डाइल हंडीड का डेटा मगाना चाहिए और उन्हें देखना चाहिए कि आखेका उत्तवपदेश में अपराद कौन बढ़ा रहा है और कम से कम मुख्यमंदी शी को इन दे करके जाएं कि के टॉप टेन माफिया उत्तवपदेश के कौन हैं वैसे प्रधानमंत्री अब यहाँ शाचन प्रशाचन गुन्डों और माफियाओं की मनमानी से चलता था लेकिन अब वसुली करने वाले माफिया राज चलाने वाले सलाखों के पीछे हैं इसी छेत्र में चार-पांच साल पहले परिवार अपने ही घरों में डर करके जीते थे कितने ही लोगों को अपना पुस्तेनी घर छोड़ना पड़ा पलायन करना पड़ा आज यूपी में कोई अपरादी ऐसा करने से पहले सोग बार सोचता है मोदी ने क्रशी कानून पर आंदोलन कर रहे राकेश टिकैद पर भी निशाना साथ है यहां के बेटा बेटियों के सामर्त को और बढ़ाना है और विकास विरोधी विकास विरोधी हर तांगत से उत्तर पदेश को बचाना है राजा महेंदर प्रतापसी यानि मोदी ने साफ कर दिया है कि आगे की चुनावी रणीती क्या होगी चुनावी एजंडा क्या है मुद्दे क्या होंगे आज तक देरो प्राइब प्रोड़ी हुआ मुद्दे की चुनावी भिकास विकी चुनावी प्रॉण क्यूंग